की शुरुआत शताम्बी शर्मा के साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शताम्बी शर्मा। स्वागत है आपका ऐतिहासिक चरित्रों के जीवन परिचय से जुड़े मेरे चैनल SONE KI CHIDIYA No. 1 में। इस चैनल को शुरू करने का मेरा उद्देश्य इतिहास के प्रसिद्ध क्षेत्रों के साथ साथ उन गुमनाम क्षेत्रों को भी आपके सामने लेकर आना था जो इतिहास के पन्नों में कहीं खो गए हैं और चर्चा में नहीं है। आज के इस वीडियो में जिस महान क्षेत्र के बारे में मैं बात करने वाली हूँ वे जुड़े हैं भारत के प्रसिद्ध स्थान राजस्थान से, जो राजाओं महाराजाओं का स्थान रहा है, शूरवीर योद्धाओं की भूमि रही है। पन्ना धाय, महाराणा प्रताप, पृथ्वीराज चौहान जैसे लोगों की कर्म भूमि रही है। यहाँ हवा महल है, घना पक्षी अभ्यारण्य है, माउंट आबू है, दिलवाड़ा का जैन मंदिर है जहाँ आप घूम सकते हैं। यहाँ की कला संस्कृति और वेशभूषा भारत की आत्मा है। यहाँ के लोग काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी मेहनती हैं, प्यार सहयोग और आपसी भाईचारे के साथ रहते हैं। और यहीं से जुड़ी हैं हमारे आज की महिला चरित्र चित्तौड़गढ़ की महारानी पद्मावती, जिन्हें कि रानी पद्मिनी भी कहा जाता है। इनके बारे में हमें सबसे पहले जानकारी 1540 ईस्वी में मलिक मुहम्मद जायसी द्वारा लिखित कविता पद्मावत से मिली थी। इनकी खूबसूरती के बारे में कहा जाता है कि वो इतनी खूबसूरत थी कि वह पानी भी पीती थी तो उनके गले से साफ उतरता दिखाई देता था और जब वो पान खाती थी तो उसका रंग उनके गले में साफ-साफ दिखाई देता था। वो इतनी साहसी थी कि उन्होंने अपने लज्जा, अपने आबरू बचाने के लिए जलती आग में कूद गई, जो कि जौहर के नाम से जाना जाता है। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं उनके जीवन से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण एवं रोचक घटनाओं के बारे में। महारानी पद्मावती का जन्म सिंहल प्रदेश में हुआ था, जो कि वर्तमान समय में श्रीलंका में है। इनके पिता गंधर्व सेन थे, जो कि सिंहल प्रदेश के राजा थे। इनकी माता का नाम चंपावती था। जब वे छोटी थी तो इनके पास हीरा मणि नाम का एक बोलता हुआ तोता था, जिसके साथ ये अपना अधिकतर समय बिताती थी। जब वे बड़ी हुई तो इनके पिता ने इनके लिए स्वयंवर का आयोजन किया, जिसमें दूर दूर से राजपूत राजाओं को बुलाया गया। इसी स्वयंवर में छोटे से प्रदेश के राजा मलखान सिंह आए और चित्तौड़ के राजा रावल रतन सिंह आए। जबकि राजा रावल रतन सिंह पहले से विवाहित थे, फिर भी इसमें आए क्योंकि उस समय बहुपत्नी का चलन था। राजा ने मलखान सिंह को हराया और रानी पद्मावती से विवाह करके उसे चित्तौड़ ले गए। वो एक बहुत अच्छे पति, बहुत अच्छे शासक और बहुत ही अच्छे कला संरक्षक भी थे। उन्हीं के दरबार में राघव चेतन नाम का एक संगीतकार था, जो कि संगीत विद्या के अलावा जादू टोना और तांत्रिक विद्या भी जानता था। वो अपनी इस विद्या का प्रयोग अपने दुश्मनों को हराने के लिए करता था। जब इस बात का पता राजा को चला तो राजा ने उसे रंगे हाथों पकड़ा, उसे अपमानित किया और उसे देश निकाला दे दिया। उसने अपने इस अपमान का बदला लेने के लिए उस समय दिल्ली सल्तनत के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी से मिला, जो कि एक खूंखार और बड़ा ही पराक्रमी राजा था।
या यूं कहें कि सुल्तान था। राघव चेतन उसके पास गया, उसे योजनाबद्ध तरीके से मिला और उसके सामने महारानी पद्मावती की खूबसूरती की खूब प्रशंसा की और उसे रानी पद्मावती को पाने के लिए उकसाया। फिर क्या था, अलाउद्दीन खिलजी ने मन बना लिया कि वह चित्तौड़ पर आक्रमण करेगा, लेकिन चित्तौड़ की चाक चौबंद देखकर वो निराश हो गया। उसने राजा को संदेश भिजवाया कि वो महारानी पद्मावती को देखना चाहता है, लेकिन ये भेंट भाई बहन की तरह होगी। ये तो राजपूतों के लिए अपमान की बात थी, लेकिन फिर भी राजा ने बात को मान ली क्योंकि वह अलाउद्दीन खिलजी के पराक्रम को जानता था। लेकिन उसने एक शर्त रखी कि वह महारानी पद्मावती को देखेगा तो आईने के प्रतिबिंब में। अलाउद्दीन खिलजी ने उनकी बात मान ली और प्रतिबिंब में महारानी को देखने के लिए तैयार हो गया। जब उसने प्रतिबिंब में महारानी को देखा तो वह किसी भी कीमत पर उसे पाने के लिए ललायत हो गया। राजा रावल रतन सिंह जब अलाउद्दीन खिलजी को पद्मावती को दिखाने के बाद विदा करने के लिए जा रहे थे तो उसने मौके का फायदा उठाकर राजा को अगवा कर लिया और बदले में पद्मावती की मांग करने लगा। पद्मावती ने उसकी मांग को स्वीकार कर ली क्योंकि अपने पति और अपनी प्रजा की रक्षा करना चाहती थी। बस फिर क्या था, वो अपनी सेनापति के साथ डेढ़ सौ पालकी में के साथ में अलाउद्दीन खिलजी के शिविर में पहुंची। जब वो डेढ़ सौ पालकियों के साथ अलाउद्दीन खिलजी के शिविर में पहुंची तो उसके सैनिकों ने सोचा कि रानी अपने सहेलियों के साथ इस पालकी में आ रही हैं, लेकिन जब वो पालकी उतारा गया तो उसमें से एक एक वीर योद्धा निकला जिसने अलाउद्दीन खिलजी के सैनिकों के साथ भयंकर युद्ध किया, उन्हें हराया और राजा को सही सलामत वापस चित्तौड़ ले आया। अपने हार से बौखलाया अलाउद्दीन खिलजी ने वापस चित्तौड़ आया और चित्तौड़ की घेराबंदी कर दी, जिससे कि किले के अंदर हाहाकार मच गया, खाने पीने की समस्या उत्पन्न हो गई। इस चीज़ को देखकर, इस बात को देखकर राजा बहुत दुखी हुए और उन्होंने किले के दरवाजे को खोलने का आदेश दिया। जैसे ही किले का दरवाजा खुला, अलाउद्दीन खिलजी के सैनिकों ने किले के अंदर प्रवेश किया और राजा तथा खिलजी के सैनिकों के बीच में भयंकर लड़ाई हुआ। इस लड़ाई में राजा को वीर गति प्राप्त हुई और महारानी पद्मावती ने हताश होकर अनेक छत्राणियों के साथ मिलकर जौहर करने का व्रत लिया। उन्होंने अपने लज्जा, अपने आबरू बचाने के लिए वो जलती आग में कूद गई, जो कि जौहर के नाम से प्रचलित है। उनकी यह कहानी छल, सम्मान, त्याग और साहस का प्रतीक है। उनका नाम भारतीय इतिहास में स्वर्ण अक्षरों से लिखा गया है। तो दोस्तों, ये थी चित्तौड़गढ़ के महारानी पद्मावती कहानी। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।